युदु सक्विवाइं इसके पहले क्लास में हम लोग डिसकॉस किये थे फांक्षन का डतैंशन पिशन अमिन डेफ़ारींशन मन जो भेंड डियागराम से हम लोग हम लोग ने दिया था एनलेटिकल उस एनलेटिकल डेफिनिशन को थोड़ा और आगे हम लोग एक्सीड कराते हैं हम लोग हमने इसके पहले क्लास पर डिसकस किया था ना कि फंक्षन को एनलेटिकल या मिन दिया जाया तो उस एक्सिड ल STEPHAN को देखते हुए हम लों कैसे चट्ट गरेंगे फंक्षन या नहीं है हमने बताया था इसके पहले क्लास में कि को भी मेसमैठ्मटिकल एक्सप्रेशन को फंक्षन हम दो कि बहुत भावलेंगे जब तो उस mathematical expression में दिखेंगे double variable होना चाहिए, पहला condition ये था, उसमें एक exception में था constant function, उसके वाद हमने बताया था कि single value होना चाहिए, उसके वाद हमने बताया था गरिगर value होना चाहिए, उसमें कुछ एक हमने examples भी दिये थे, उसमें से कुछ एक examples को हम लोग फिर सरे fit करते हैं, जैसे ऐसा पूज करो, कि हमने एक चोटा सा example लिया, कि x square plus y square equal to 16, ये function है, तो हम लोग बोलेगे नहीं, is not a function, क्यों? क्योंकि इसमें y to the power 2 है, मतलब इसका एक value पूट करोगे न, तो y का x से जाधा value मिलेगा, इसलिए ये function को represent नहीं करेगा, राइट न, अब हमारे पास य अब उनको सब सिंगल value, तो हाँ, single value कहने का sense if y का एक और के वल एक ही value निकले, बट किसी ने अगर आपको confuse कराने की कोसिश किया, कि ये function हो सकता है, multi-valued function, बिल्कुल multi-valued function हो सकता है, यो y का power अगर एक से ज़्यादा हो गया, तो उसे single value नहीं बोलेगा, वो multi-valued बोलेग अब आए लेगे चलते हैं, इस definition को ना problem में हम लोग यूज कैसे करेंगे, जो हमने analytical definition हम आपको बता चुके है, तो एक तो concept ये हो गया, I mean एक तो question का type ये हो गया, कि expression wise दे दियते हैं, बता लगा function है या नहीं है, कुछ एक expression पे और हम लोग ध्यान देते हैं, जैसे अगर ह पे रिपरसेंट अ फ़ँच्छन, ए आप्च्छन में दिया में, fx इक उक्वल टू, a square root of x minus 1, plus a square root of, जैन देना है, 7 minus x, b में f x equal to हमने दे दिया log of x minus 1 by root ender 1 minus x square c option में हमने दे दिया f x equal to log of log of sin x और d option में हमने दिया f x equal to factorial x by fractional power of x अब expression wise मेरे को पता करना है कि कौन सा expression function को represent कर रहा है कौन represent नहीं कर रहा है तो यहाँ पी आप फिल कर रहा हूं में submit double variable ja i mean f x को लोग to y लिए सकते हैं को वाई equal to something को ईक्सका वाई को दिसवन है what i do this one ऑवाई बर्ड़िया नहीं है अब आप अअब हमने क्या बताया थां कि single उला चाहिए single value के लिए हमने क्या तरीका बताया था कि x का क्टा value करो अब ऐसा भी तो हो सकता है कि जो अब value लुपूट कर रहे हो उसके लिए अन्डीफैंड हो जाए और जो आप सोच नहीं पा रहे हो उसके लिए डीफैंड हो जाए है कि नहीं है तो यहां पे न हम लोग एक ही कोश्चन को राइस करेंगे कि ऐसे मैथमेटिकली प्रेडिक्ट कर पाना हम लोगों के लिए मुश्किल है तो इसका सबसे आसान सा फंड़ा यहीं होगा कि अगर डोमेन ओप दी फंक्शन का निकालने का तरीका अगर हम लोगों कोई पास पता हो तो बहुत असानी से बोल सकते हैं कि वह फंक्शन को मतलब मैं बोला यह चाहरा हूं कि सारे जो ऑप्शन सब मेरे को डोमेन जस्टिफाइब करना पड़ेगा तो आप बोलो है सब कर दोमेन निकालने का तरीका मैंने आपने बताया ही नहीं तो जी हां मिल्कुल अभी हमने नहीं बताया तो अभी मैं यहीं पुला चाहूंगा क सब्सक्राइब करो ज्यान दना मिलवाद को एकस का गयलू कुट करते हुए अदरवाइस आगे हम लोग डोमेन ऑप दी फंक्शन जैसे निकालने का तरीका मैं पढ़ाऊँगा आगे के लेक्चर में आगे के वीडियो में मैं बताऊँगा कि हाओ टु फाइंद डोमेन कौनसे एकस्प्रेशन फंक्शन को रिपर्जेंट नहीं करेगा बट फिर भी थोड़ा को मैं मान के चलता हूँ कि आप लोगों को पता होगा तो आईए हम लोग चेक करते हैं बारी-बारी से सारे एकस्प्रेशन को देखिए हमने अगर ए ओप्शन को चेक किया सॉलूशन में मेरे पास दिया हुए है सिंस एप एकस इक्वल टो स्क्वार रूट ऑफ एकस माईनस वन प्लस स्क्वार रूट ऑफ सेवन माईनस एक्स अब आप एक बताओ इसको दोमेन निकालना है मतब डोमेन से ही हम लोग जस्टिफाइट करेंगे यह घ्यान देना यह इसको और हो लोग ऐसा पूल सकते हैं न कि यह इक्वल टो स्क्वार रूट ऑफ एक्स माईनस वन प्लस स्क्वार रूट ऑफ सेवन माईनस एक्स अब किसी ने बोल दिया कि सर्ण ऑब्जरवेशन केता है तो इसके बारे में बात करो तो मतलब कि अगर मैं एक्स का फैलू पूट करता हूं मैं लेकिन हमारे का फैलू 1 पे जीरू हो जाएगा और एक्स का फैलू 1 पे ध्यागला भी रहत है तो सेवन माईनस वन सेक्स का स्क्वार तो एक बात तो पता है कि एक्स के किसी भी वैलू के लिए अगर कोई एक्स्प्रेशन डिफाइन है ना तो वह फंक आप बताओ अस्क्वार रूट को डिफाइन होने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए कि एक्स माईनस वन मस्ट भी ग्रेटर दन और इक्वार टो जीरू फस्ट करेंगे इसको हम लोग इसको इसको में सेकेंड माल लिया अब बारी बारी इसो दोनों को साल्फ करते हैं हम ल तो फॉर्स्ट इंटरसेक्शन अगर सेकेंड कि मैं बात करू यहां त्याहन दना ए ग्रेटर वार इक्वार एक्स लेटरओ को सेवन है तो यहां से मरूब बोलेंगे एक्स का ऐलू लाई suggestion को नहीं को हम इसको लोग उसे तरीके सब लोग बी ऑप्शन की बात कर लेते हैं बी ऑप्शन में हमारे पास था क्या है देखें का ज़रा कि भी ऑप्शन में हमारे पास था एफक्स इक्वेट होगो लॉग अब एक बार बता हूं जान दता है हैं पिर यहां पर इस्वाहम लोग बाइफ़ लेके चलें तो फ्रिप्वेट लेकर चलें लॉग उप्शन की अब अब ब्यास यहां पर लॉग बता है बिल्कुल 3 के लिए यह पिर अनडिफाइंड हो जाएका तो तो मेरा कॉश्चन यही है ना हम लोगा कॉश्चन यही है कि observation हर एक situation में काम तो नहीं कर पाएगा हमें मैं जिस इस वालो के लिए सोच हूँ हो सकता है विधियो के लिए अंडिफैंड हो रहा हो लिंक और वारा अधेक्शन को निकालने का तरीका आगे के वीडियो लेक्शर में हम लोग प्रवाइड करेंगे अब वैं प्रवाइड करूंगा और जैसंगी को आप निकालने का तरीकास मज लेंगे तो आप वहां से कर लेंगे वहां से कि आप के पास जो एक्सप्रेशन दिये हुए हैं फंचन को रिक्रेजंट करेंगा या और फूरा बोला है कि मैं मालकर प्रावउत आपको याद होगा लोग को define कैसे करते हैं, square root को define कैसे करते हैं. त अब बता होता की जारब y को define होने के लिए का चाहिए? y Line तती होगा जब यह पूरा term defined होगा. और यह पूरे term को define होने कि, तो बारी बारी से दोनों को solve कर लो और दोनों में common ले लो देखो common किस value के लिए हमारे बास आता है तो यहां से हम लोग बोल देंगे घ्यान देंगे कि x² less than 1 दोनों तरफ स्क्वाइर उट लेंगे तो modulus of x less than 1 और modulus का basic funday से बोलेंगे x का value minus 1 से plus 1 के बीच में और हमारे पास इस तरीके से first intersection अगर मैं second की बात करूँ आप देखो यहां पर x का value greater than 1 है और x का value minus 1 से plus 1 के बीच में है तो आप बताओ दोनों में सकुछ common हो पाया अब लोग से common कैसे लेंगे तो सबसे आसान सा तरीक है ना एक number line ले लो number line पे one और second में जो जो digit दिखाए देना उसको increasing order में दिखा दो तो देखो हमारे पास सबसे पहले दोनों में minus 1 आ गया उसके बाद बाद आ गया अब यह ध्यान रखना intersection लेने के लिए first को line के ऊपर सब्सक्राइब कर दो और second को line के नीचे सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब की पता चल पाए कि ऊपर नीचे common कौन सा पार्ट होगा तो देखो फॉस्ट हमारे पास वाला गया एक सब्सक्राइब कर दिया ध्यान रहे वन पे open होना चाहिए और second में क्या लगया है minus 1 से plus 1 एक सब्सक्राइब कर दिया ध्याम दैस डोनों पर open इंपर है यहां पर तो अल्रेटी उपन है अब जरा बताव लाइन के ऊपर नीचे कोई इसका मतलब क्या हुआ कि हांसे वारे पास इंटर सब्सक्राइब क्या हुआ इस नॉट एंट एंट फॉक्शन दिया हुआ है ना वो फंक्शन को रिप्रजाइब नहीं कर गा है मुझे पता है अभी फोड़े परिशानी हो रहे होगी कुछ स्टूडेंस को लेकिन गारेंटी मैं इस बाती गारेंटी दे रहा हुँ कि जैसे डोमेन अब दी फंक्शन निकालने का तरीका मैं बता दूँगा आप कुछी फी एक्स्प्रेशन को देखते भी बोल सकते हो कि क्यों एक्स्प्रेशन फंक्शन है या नहीं है विद था है पास क्या है देख्वाज़ा दा सी ओक्शन में एफ एक्स इपल टू लॉग ऑफ लॉग ऑफ साइट अब एक बात बताओ पूरी कोडिफाइं होने के लिए इतनी बात तो पक्की है इसको लोग और बोल सकते हैं ना वाइपल टू लॉग ऑफ लॉग ऑफ साइनेक्स तो यहां पे भी देखकर बड़ा मुस्किल है क्या ऑब्जर्वेशन से किस वेल्व के लिए डिफाइंड होगा किस वेल्व के लिए अंडिफाइंड होगा तो मैं फिर दो बार बार इस सब्सक्राइंड है क्लियर ना बट फिर भी थोड़ा साब लोग देख लेते हैं मैं मार्पर चॉलता हो कुछ एक स्टूडेंट को पता होगा होगा अपनी किया ही होगा तो अब बताओ यहां पर दो लोग है तो दो लोग को डिफाइंड कर दूओ इसका अर्गुमेंट यह हो जाएगा क्या लॉग अब हम लोग का इंटेंशन नहीं होगा किसा दोनों से सौल्व करके एक्सका वैलू निकालना है और दोनों में फिर्लास्ट में लोग को कॉमल ले लेना है तो प्रैक्टिकल यहां पर तो यहां पर कुछ ने कुछ है तो आएगा जाएगा साइन गेट अधन जीरो हमारे पास फस्ट क्वाडराट और सकेंड क्वाडराट के तो होता ही है तो लेकिन अगर सकेंड लोगरित्मिक इनिक्वालिटी के हाल से बेस का वैलू वन से बड़ा है तो लॉग को हटाते हो तो इनिक्वालिटी के सहत पे कोई फिटने ही पड़ता है अब तुम बताओ यहां से तो अब बड़े अरारम से कर सकते हो कि साइन का पो अब तुम अब तुम बताओ पूस्स में सब्सक्राइली निकले था के इसका मतलब कि फॉस्ट इंट्र सिंट की बात करेंगे तो प्रेडिक्ट कर पाना पड़ा है कि वो फंक्शन को रिपरजेंट कर रहा है यह फंक्शन को रिपरजेंट नहीं कर रहा है सबसे बढ़ेया तरिका यही है कि domain of function को find out कर दो भी फंक्शन अगर निकल गया तो मैं बहुत अराम से बोल चाहिए यह expression नहीं तो मैं फिर बही बात बोल रहाँ डोमेन हम लोग आगे डिसक्स करें ही how to find the domain of the function ओके एक लास्ट उप्शन हम लोग लिए हुआ है डी उप्शन उसको भी देख लेते हैं हम लोग देखे तो डी उप्शन हमारे परस क्या था fx equal to factorial x by fractional part of x अब टूब्बावाट वहता होगा कि आपने बता होगा कि प्रेक्षन होता है 0.2 तो पॉंत राखी अब तुम एक बताओ कि यहां पर जब भी पूर्च करेंगे तो व्होल पोट करेंगे तो तुम कोई भी होल नमबर पूट करो कि चेक करते हैं एक सब्सक्राइब जैसे यहां पर जिरू पूट करेंगे तो फ्रेक्टल पार्ट जिरू होता है तो आप बताओ उपर वन और नीचे जिरू अंडिफाइन हो गया नेक्स पूट करते हैं और नमबर पूट करना है क्यों क्यों कि सिर्फ होल नमर के लिए इस यह अधिया हुआ है फंक्शन वह एक से बहुत सारे निपाइब लिए लुए अधिक है तो अगर नमर के लावा को दूसरा वालू पूट करो यह एंडिफाइन हो जाएका तो हम लो करते हैं लेकिन का फ्रेक्टोरियल वान का अधिकर पार्ट जेरो आपको पता है तो पूरा एक्सप्रेशन नहीं करेगा तो मैं यहां पर बार बर एक बात को रहा हुँ आप एक्स प्रेलाइशन को इक्सप्रेशनव को देखते हैं तो हम लोगों को यह देना है कि डोमेंब शाक के कि कि डोमेन अप्धी फंक्शन निकाल लेगे करेंगे हैं सब्सक्राइब करेगा इसका मतलब है है यहांचे यह बातीय हो रहा होगा आप लोगो को ना के कल्कुलस नगई का बहुत है। जादा यूज है अगर को कैसे द्यूंग अच्छे से समझना पूरा का से उस वीडियो को देखना और गेरांटी है इस बात की डॉमें अब दिक फंक्शन अगर आपने समझ लिया तो आपका रेंज भी बहुत अच्छा हो जाता क्योंकि हमने डेफिनिशन में ही बता रखा है कि जो डॉमें की रॉस्पोंडिंग वागी उसको क्या बोलते है इस यहारे एक्स परीजिन को देखन हुए कौसा एक्स अप्सकोंट को रखना है यह यह एक्सपारेशन जो हमने दिया बहुत सब्सक्राएं खांचु महीं दिया तक उसमें से बहुत सबबाद में मों एसका मतलब क्या हो साधा है अगर वह फंच्ट नहीं हुआ तो उसके सांट में उसका इंटेगरेशन कर सकते हैं ना उसका टेप्रेंसियेशन कर सकते हैं यह नित तो सब कुछ भी मैथमेटिक्स में कोई भी उसका स्कॉप नहीं है कि इसका बोलने का सिंस क्या होगा जरा सोचो अगर हमने आपके पास बोल दिया एक चोटा सब्सक्राइब कर दें और जल्दी वादी में आप बेवकूप बन जाओ जैसे अगर मैं बोलों एफ एक्ष इकॉल टो लॉग ओफ लॉग ओफ साइड और मैं बोलों फाइंड एक ड कि जबाइब य एक्वल टू दिया हुए है लॉग ओफ लॉग ओफ साइड और यहां पर तो कम पोजिट फंक्शन है तो यहां पर चींदू बड़े आराम से लगा देंगे कि डिवाई वाई वाई दी एक्स इसको डिफरेंसियेट करेंगे तो लॉग को डिफरेंसियेट क करेंगे तो इस लॉग का स्ट एक्स साइन एक्स हो जाएगा तो वन बाइ साइन एक्स कर लेंगे और साइन इसका डिफरेंसियेशन पासबल नहीं क्यों नहीं पासबल है तो बिल्कुल वही बात कि function डिफरेंसियेबल होगा इसका मतलब यह है कि उसको continuous होना पड़ेगा आगे हम लोग बात करेंगे और continuous होने का मतलब है कि उसका अपना डोमेन चाहिए और यहां प्रतुश्चाब उस डोमेन ही नहीं इसका मतलब क्या हुआ कि function का domain को ध्यान में रखना बहुत जलूरी है अगर function का domain बहुत अच्छा आपका है function के डोमेन पे आप अगर पहुच गए तो guarantee आपका calculus आगे बहुत ही आफसान लगने लगेगा कि किसी को भी दोगी इसका अगरिक रहत है यहां से एक बात तो माइन में रोगए function है तब ही हमारे पास continuity है यह है इंटेग्रेशन है और आगे कुछ भी नहीं और function किस पर बेस्ट डोमेन पर है तो आए नेक्स्ट हम लोग इस का यूज लेकर चलते हैं analytical definition का जैसे सपोच को रो के खमने एक छोटा सा कुश्चन कुछ दिया ज्यांदे ना बच्चे let gx be a function be a function ज्यांदे हो defined on minus 1 to plus 1 close interval if area of the triangle with two of its vertices add add 0 0 and x comma fx sorry x comma zx h root 3 by 4 square units then gx can be a option a square root of 1 minus x square b option plus minus square root of 1 minus x square c option minus of square root of 1 minus x square d option none of it dh dhyaan दे ना question में क्या बला गया है let gx be a function defined on minus 1 to plus 1 close interval if the area of the triangle with two of its vertices add 0 0 and x comma gx area दे आवा है triangle चीक है अगर solution की बात तो triangle हमने बना लिया चिक्क है triangle a,b,c दो वर्टिसस दिया हुए है 0 0 और x और fx area of the triangle हमारे पास दिया हुए है एक बात और ख्यान मेरे कि जो triangle है question में वो देना में बुल गया equilateral triangle है तो equilateral triangle हमने बुच्छ इस तरी ते से लिए लिए ठीक है area दिया हुए तो मेरे पो ना यह fx नहीं है gx नहीं है तो मेरे पो gx find out करना है तो आप बताओ since area of the equilateral triangle equal to आपको पता है ना root 3 by 4 into side square होता है ठीक है आप बताओ तो area of equilateral triangle दिया हुए है कितना root 3 by 4 equal to formula लगाओ root 3 by 4 side square side triangle नहीं तो बड़े अराम से नहीं का से distance formula को यूज करते हुए x-0 का whole square to one minus x square तो यहां से मारे पास gx का value क्या बोलेंगे आप बताओ plus minus square root of one minus x square अब यह ध्यान देना इसका मतलब है gx का कौनकों से फैलू होगा square root of one minus x square और gx equal to minus of square root of one minus x square यह option कभी नहीं बुलेंगे आप लोग plus minus जब नहीं बुलेंगे तो this one and this one देहां पैसा क्यों को रहा है समझ में आ रहा है न क्योंकि यह function हमारे पास नहीं है gx function दिया हुए question में function के definition को अगर ध्यान में रखेंगे तब इस question को कर पाएंगे अधर वाई यह question maximum student दियुद कर पाएंगे maximum student बुलेगा gx equal to plus minus student और one minus x square दखेगा यह option में है जो option में है उसको ticker के आगे निकल जाएगा अगर एक नहीं पास समझ में तो इस तरीके से हम लोग analytical definition को समझने की process करेंगे analytical definition जो हमने बताया function होता क्या है analytically और उसको problem में क्यासे use करेंगे वह भी हमने discuss किया अब यह लेकर चलते हैं function को define करते हैं ध्यान दना इस बात को कि कि देखो अच्छो कि first definition जो हमने function का प्राता किस से वेंड डियाग्राम से second definition हमारे पास क्या आया analytical अब जरा तुम बताओ कि जो भी expression ले रहे हो उस expression को देखते हुए function है या नहीं है उसका final जो हम लोग पास result है finally जो हम लोग बोलेंगे वो domain पर ही best argument के देंगे कि domain हम लोगो को निकालने तरीका पता होगा तभी finally हम लोग बोलेंगे function है की नहीं है है की नहीं अब जरा तुम सोचो कि expression दिया गया है तो अपने 10th standard में graph भी पढ़ा होगा draw करो इस expression का graph जैसा होगा तो याद करो तो graph को draw करने के लिए सबसे आसान method tabular form आपने पढ़ा होगा एक table बनाते होगे उसमें दो column बनाते होगे एक में रखते होगे x और दुसरे में रखते होगे y ऐसा कुछ करते होगे तो मेरा intention ही हाँ यह है कि expression ना देख कर करगे उस expression का graph ही देदे और graph देते हुए बोलते कि कि बता लगा कि यहां कौंसा graph function को represent करेगा और और पॉसला इख नहीं करेगा क्या होशरता है कि नि जिस तरीके से याद करो कि वेंड डियाग्राम में हमने बताया था कि वेंड डियाग्राम को देखते हुए वेंड डियाग्राम से expression कोई ने एक सब्सक्राइब को फॉलोग कर रहा होगा तब लोग एधनेटिकल डेफिनिशन पर आये थे तो पिलकुल उसी तरीके से कोई ने कोई एक्स्प्रेशन डिया हुआ उस एक्स्प्रेशन का कुछ ने कुछ तो ग्राफ हमारे पास आएगा तो हम लोग क्यों अ ग्राफिकली भी वोज़न कोंड आप करें का और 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 कॉन नहीं करेंगे तो आई इसको नोब कॉर्शन के लिए और विच्छ असाफ़ दूँ ग्राफ रिप्रेजेंट एक फंक्षन वाई इक्वाइटो एफ एक्स मैं एक उप्षन में दे रहा हूं एक सुर्वाइब दिया मैं हमने यह बी ऑप्षन में दिया एक एक ग्राम दो यह ग्राफ दिया है हमने यह कुछ इस तरीके से हैं को हमने ओफ दिया कुछ इस तरीके से हैं किया कुछ इस जीया अब दिखा जाते कौन प्रशन को डिया कर रहा है तो ग्राफ़ीकली हम लोगस mencion को को डिफाइन करेंगे कुछ इस तरीके से कि जो भी ग्राफ हमारे पास दिया गया है उस ग्राफ पे y-axis के पार्लल में लाइन प्लॉट कर देखेंगे कि वो लाइन ग्राफ को एक पॉइंट पे कट कर रहा है कि नहीं कि मैंने क्या बोला कि ग्राफिकली फंक्शन को डिफाइन करने का तरीका कि इफ ड्रॉट अलाइन पैरलल तो य एक्सिस ऑन डैक कर और इफ दा लाइन कुछ दग्राफ अट एक्जाक्ली वन पॉइंट ग्राफ रिप्रेजेंट अ फंक्शन वाई एक्वल टू एक्स तो प्रेज़ में लाइन एक ही पॉइंट पर कर रहा है अगर मैं इस ग्राफ पर बात करता हूं तो य के प्रॉट करता हूं एक पॉइंट यहां पर यह से ज्यादा पर कर गया यह लाइन इसले यह ग्राफ फंक्शन को रिपरेज़ेंट नहीं करेगा विल्कुल उसी तरीके करता हूँ तो एक पउइंट पर कर ना चाहिए कुछ पार्ट के लिए के लिए कुछ पार्ट के लिए कुछ फंस को रिपरेजरेंट नहीं करेगा बिल्कुल उसी तरीके से देख लिए हूं यहां पर दो सब्सक्राइब ऐसे नहीं करेगा और और यहां पर तो सरी इंपनाइट टमपर प्रिकर कर जाएगा जिसलिए यह फंक्शन को लिप्रजेंट नहीं करेगा अब रहा सवाल की कि यह जो हमने लॉजिक देर रखा है कि य के पैरलल में लाइन करना है ऐसा कि तो ऐसा इसलिए जरा सो चोना तो कि मैं यहां पर को यह मिलेगा मतलब एक इंपूट से मारे पास एक और पूट मिल रहा है मतलब एक इंपूट से तो यहां से हमाने पास एक दो तीन और इतना चार चार आउटपूट मिल रहा है तो यहां से विदेख सकते हूं एक इंपूट से माने पास एक आउट दो और यह थरी ऑउट इसलिए यह भी फॉंसर नीट किया कुछ तरीकर से यहां पी भी बोल सकते हैं तो कोई भी expression का graph I mean कोई भी graph हमारे पास दिल दिया जाए तो graphically हम लोग कैसे predict करेंगे कि वो graph y equal to fx को represent करेगा या नहीं करेगा या नहीं करेगा या नहीं करेगा हम नहीं करेगा हम ने बता दिए आपको सबक्षेड में आ दिना रावात डे क्लियर है न प्रताओ यह ग्राफ अमने ले लिए हैं यह यह ग्राफ ले लिए हैं कौन सा ग्राफ फंचन को रिपट जाए हैं तो यह थ्यान नहीं